नवश्कार दोस्तों घर पर पैट्स रखने वाले लोग दुनिया भर में हैं क्यूंकि लोग जानवरों से प्यार करते हैं और इसी वज़े से उन्हें अपने परिवार का हिस्ता भी समझते हैं दुनिया भर में लोग कुता, बिली, खरगोश, तोता, कबूतर यहां तक की चुहा भी घर पर पालते हैं हालांकि लोग सबसे ज़ादा कुत्तों को ही पालना पसंद करते हैं क्यूंकि कुत्तों को इनसान का सबसे अच्छा दोस्त माना जाता है इसके साथ ही अपने मालिक के प्रती वो बेहत वफादार भी होते हैं और तो और एक सर्वे में ये पाया गया कि जब इनसान डिप्रेशन में होते हैं, उदास होते हैं तो अपने डॉग को देख कर खुश हो जाते हैं लेकिन दोस्तों दुनिया में कुट्टों की कुछ ऐसी परजातियां भी हैं जो बेहत खुंखार और खतरनाक होती हैं हाली में आपने न्यूज में सुना होगा कि चंडीगर के पडोशी शहर हर्याना के पंचकुला में पिडबुल और रॉट्विलर नसल के कुट्टों पर प्रतिबंद लगा दिया गया है इन दोनों नसल के कुट्टों को लोग अब घर पर नहीं रख सकते इसी तरह कुछ और खतरनाक कुट्टों को भी कई देशों में बैंड किया जा चुका है अगर आप भी जानना चाहते हैं इन खतरनाक कुट्टों के बारे में तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये नॉलिज से भरपूर वीडियो दोस्तो वर वल्फ या भेडिया मानव के बारे में तो आपने सुना ही होगा और राहुल राय की जुनून मुवी और हाली की भेडिया मुवी में इसका नमूना भी आपने देखा होगा लेकिन क्या आप वुल्फ हाइब्रिड डॉग के बारे में जानते हैं? चलिए हम बता देते हैं अब इसके नाम से ही अंदाजा लग जाता है कि इसका भेडियों से कोई तालुक जरूर होगा इस डॉग ब्रीड को वुल्फ ब्रीड से क्रॉस करवाया जाता है और इसलिए आपको इस ब्रीड के डॉग्स में वुल्फ के लक्षन साफ साफ देखने को मिल जाएंगे इस ब्रीड के डॉग्स सभाव से काफी जादा खुंखार होते हैं और आम तोर पर ये जर्मनी और यूरोप जैसी कंट्रीज में पाए जाते हैं अगर इने ऐसा महसूस हो कि कोई चीज इनकी है और उसे इनसे चीना जा रहा है तो उस समय ये काफी जादा आक्रमक हो जाते हैं और अपने मालिक तक को नहीं छोड़ते इसलिए इने ट्रेन करना काफी जादा मुश्किल है इस ब्रीड के डॉग को दिन में कम से कम एक घंटे का वयायाम जरूर कराना पड़ता है बॉक्सर डॉग को अकसर लोग गाड डॉग के तौर पर इस्तिमाल करना पसंद करते हैं ये डॉग वफादार तो होते ही हैं लेकिन इसके साथ साथ ये काफी खुंखार भी होते हैं बॉक्सर डॉग की हाइट 60 सेंटिमीटर और वेट 30 किलोग्राम तक होता है बॉक्सर डॉग का खाना काफी जादा महंगा होता है इन्हें दिन में कम से कम एक घंटा एक्सरसाइज कराना जरूरी होता है क्योंकि अगर ऐसा ना किया जाए तो ये कमजोर हो जाते हैं डॉग एक्सपर्ट्स इन डॉग्स को बच्चों से दूर रखने की सलाह देते हैं क्योंकि इनका सभाव काफी जादा आक्रमक होता है और गुस्से में ये किसी को नहीं छोड़ते इस ब्रीड के डॉग का नाम सुनते ही और इसे देखते ही हमारे मन में सबसे पहले जो वर्ड आता है वो है पुलिस वाला कुत्ता इंडिया में ये डॉग इसी नाम से जादा फेमस है ये डॉग अपने मास्टर के प्रती काफी जादा वफादार होते हैं इन्हें दुनिया के हर कोने में पाला जाता है और अगर इने पालतु ना बनाया जाए तो ये डॉग काफी जादा खुंखार होते हैं और इन्हें क दिखने में तो काफी मोटे और प्यारे होते हैं लेकिन अगर इन्हें अटेंशन ना दिया जाए तो ये तुरंत गुसा हो जाते हैं और गुसा होने पर ये डॉग्स किसी को नहीं छोड़ते इनके खूबसूरत बालों के कारण ये डॉग्स यूरोप के सबसे पसंदीदा ड इनका वेट 32 किलोगराम और हाइट लगबख 55 सेंटीमीटर तक होती है नमबर 6 रॉट वीलर दोस्तों इनके मासूम चेहरे पर मत जाएए क्योंकि ये दिखने में जितने मासूम लगते हैं उतने ही जादा खतरनाक होते हैं कहा जाता है कि इन डॉग्स के दांत और शरीर से जादा खतरनाक होते हैं अगर किसी चीज़ को ये अपने दांतों से पकड़ लें तो उसे किसी भी हालत में नहीं छोड़ते अब तक इस डॉग के कारण अमरीका में लगबख 55 लोगों की जान जा चुकी है कहा जाता है कि अगर इनके मालिक इनका ध्यान अच्छे से ना रखें तो ये उनके उपर भी हमला कर सकते हैं इनकी हाइट बहुत ही कम होती है लगबख 70 सेंटीमीटर लेकिन इतनी कम हाइट होने के बावजूद भी इनका वजन 60 किलोग्राम होता है इस ब्रीड के डॉग दुनिया में सबसे जादा बड़े और लंबे होते हैं और जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं इसका विशाल शरीर इसे और भी जादा ताकतवर और आकरमक बना देता है इसका वेट 90 किलोग्राम और हाइट 85 सेंटी मिटर तक होती है यह डॉग खत्रा महसूस होते ही हमला कर देते हैं लेकिन देखा जाए तो सभाव से इतना जादा आकरमक नहीं होते यह डॉग यूरोप के कुछी देशों में पाए जाते हैं और शायद इसी वज़े से इनकी कीमत भी काफी जादा होती है नमबर 4 पिट बुल अमरीका जैसे देशों में इनसानों की सबसे जादा जान लेने वाला यह डॉग पिट बुल दुनिया का सबसे खतरनाग डॉग प्रीड है पुराने जमाने में इसे पिट पर उतार कर लड़ाई कराई जाती थी और इसी क चुकी है इनका वजन लगबक 30 kg और इनकी हाइट 50 cm तक होती है दोस्तों अब आप सोचेंगे कि इसकी हाइट और वेट तो बाकी डॉग्स की तुलना में काफी कम है लेकिन हम आपको बता दें कि इससे ये कम खतरनाक नहीं हो जाते यहां तक कि अमरीका में इस डॉग को प खतरनाक है और यह अपने इसी खुंखार नेचर की वज़े से यूके और उसके आसपास के कई देशों में पूरी तरह से बैन है यह एक शिकारी डॉग है पुराने जमाने में इन डॉग्स को शिकार के लिए लेकर जाया जाता था और लोग अपने मनुझन के लिए इने आ बहुत मुश्किल है इनका वेट 45 किलोग्राम और हाइट 70 सेंटी मिटर तक होती है नमबर टू जैपनीज टोसा दोस्तो पुराने जमाने में जापान में इसे खुनी खेलों के लिए इस्तिमाल में लिया जाता था इसी कारण इन डॉग्स को पालतू बनाना बहुत मुश् है और इनकी आवास काफी डरावनी होती है जैपनीज टोसा को यूके और आइरलेंड जैसे देशों में बैन किया जा चुका है और इनने दूसरे देशों में ले जाने पर भी काफी सावधानी बरतनी परती है ये डॉग एक दिन में कई किलो मास खा लेते हैं और इसलिए इस डॉग को पालना आपके लिए काफी महगा पड़ सकता है इनकी हाइट 85 cm तक और इनका वजन लगबक 60 kg होता है नमबर वन डॉबरमेन दोस्तों अगर आप डॉबरमेन के आसपास हैं तो आपको सावधान हो जाना चाहिए क्योंकि ये डॉग सिरफ अपने ओनर के प्रत इसे माल में लाया जाता है इन डॉग्स का वजन काफी कम होता है और इसी कारण ये काफी तेजी से दोड़ पाते हैं और फुर्ती ले होते हैं ट्रेवल के दौरान इसे कहीं ले जाने से पहले आपको विशेश तरह के इंतिजाम करने पड़ते हैं ताकि ये किसी को नुकस पहुंचाएं यहां तक कि कई देशों ने इन डॉग्स पर बैन भी लगा रखा है दोस्तों वैसे तो ये सारी डॉग ब्रीड काफी जाता खतरनात और खुंखार होती हैं लेकिन इने प्यार से रखने पर ये मालिक के प्रती काफी वफादार होते हैं तो क्या आप भी इन को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ओन कर लें वीडियो में अंतक बने रहने के लिए दिल से धन्यवाद